Vmou kota के number one helpful channel education job helpline में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Vmou kota के जो फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स थे, वो चाहे बीए, बीएससी या बीकॉम वाले जो बीएड करना चाहते थे, तो उनके जो है रिजल्ट नहीं आया था, उसके कारण जो ptet कॉउंसलिंग में वो अपेयरिंग में शामिल नहीं हो पा रहे थे, तो उस कारण जो इशू बन रहा था उसके लिए दोस्तों यूनिवर्सिटी की तरफ से एक सोल्यूशन दिया गया है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो वेबसाइट के होम पर ptet 2020 counselling है तो गोपनीय परीक्षा परिणाम बाबत आवेदन पत्र है वो वेबसाइट पर जारी कर दिया और उसके हेल्पलाइन नंबर और जो हेल्पलाइन ईमेल है वो भी जारी की गई है। तो आज के इस वीडियो में आपको क्या प्रोसेसिंग फॉलो करके आपको ये काम करना है ताकि जो आपका रिजल्ट है वो सीधा घोषित किया जा सके और आप अपना जो बीएड है वो कर सके और आपका जो एक साल है वो खराब होने से बच सके। तो दोस्तों, मैंने जो अपना टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मैंने ये फॉर्म है पहले ही अपलोड कर दिया है, तो आप ये अपना जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके फिर इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आप वहाँ उसमें पहुँच जाएंगे। और आपको यहाँ पर जो वीडियो बना के नहीं अपडेट दे पाता वो सारी अपडेट मैं यहाँ पर लगातार अपडेट करता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर जो आप फॉर्म देख पा रहे हो उसमें ऊपर लिखा हुआ परीक्षा नियंत्रक जो है Vardhmaan mahaveer खुला विश्वविद्यालय कोटा, आपको ये जो है इसका विषय ये फॉर्मेट दिया हुआ है। विषय आपका विद्यार्थी का नाम अंग्रेजी में आपको कैपिटल में लिख लेना है, पिता का नाम और माता का नाम, ये सारे करके आपको डेट ऑफ बर्थ भरनी है, अपने मोबाइल नंबर भर देना है, उसके बाद अपना ईमेल एड्रेस और आपको जो ptet के रोल नंबर है वो यहाँ पर मेंशन करने होंगे। उसके बाद Vardhmaan mahaveer खुला विश्वविद्यालय कोटा में प्रवेश पात्र पाठ्यक्रम का नाम एवं कोड, तो आपको यहाँ पर सिर्फ अपना जो कोड है वो भरना है, मतलब आपका जो पाठ्यक्रम का नाम है और वो आपका जो कोड है बी ए बी एस सी और उसको जो है उसको भर के और फिर स्कॉलर नंबर यहाँ पर आपको लिख देने हैं। उसके बाद जो यहाँ पर केवल जो सब्जेक्ट कोड है वो आपको भरना है। सब्जेक्ट कोड आपने जो आपके एग्जाम पेपर में गए थे उस टाइम आपने जो अपने जो बुक थी वो जो आंसर कॉपी थी उसके ऊपर भी वहाँ पर लिखे होंगे, आपके एडमिट कार्ड पर भी देखने को लिखे हुए मिल जाएंगे, आपके स्टूडेंट वन में भी जो आपके जो सब्जेक्ट कोड है वो सारे कोड आपको देखने को मिल जाएंगे। तो उन कोड को यहाँ पर नीचे लिख देना है। और उसके बाद यहाँ पर जो अगर आपको मान लो फर्स्ट ईयर का कोई सप्लीमेंट्री पेपर था वो और जो सेकंड ईयर का कोई सप्लीमेंट्री पेपर अगर आपके बाकी है तो उनके कोड भी आप यहाँ पर भर सकते हैं, तो वो यहाँ पर मेंशन कर देना है। फर्स्ट ईयर का यहाँ पर कर देना है और सेकंड ईयर का तो आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। तो दोस्तों ये प्रोसेसिंग है। उसके बाद विषय और कोड लिखकर आपको कंप्लीटली जो अगर आपको प्रैक्टिकल कोई सब्जेक्ट है तो उसका विषय और कोड भी यहाँ पर आपको लिख देना है। और इस प्रकार से ये पूरा लिख कर और फिर आपको ptet 2020 helpline at the rate V M U dot A C dot in पर इसको ईमेल कर देना है, वहाँ से आपको जो है पूरी हेल्प की जाएगी। दोस्तों आपको जो है इस आवेदन पत्र के साथ यहाँ पर जो नीचे नोट लिखा हुआ है इसको ध्यान से पढ़िएगा। दोस्तों इस आवेदन पत्र के साथ ptet का काउंसलिंग एवं कॉलेज अलॉटमेंट लेटर संलग्न करना है, मतलब आपको ये तो जो आवेदन पत्र है ये तो भरना ही है, इसकी प्रिंट निकाल के इसको पेन से भर दीजिएगा। उसके बाद उसके साथ में पीडीएफ बना देनी है और उसके साथ जो अपना कॉलेज अलॉटमेंट लेटर और जो काउंसलिंग लेटर है उसको अटैच कर देना है। ptet 2020 helpline at the rate V M U dot A C dot in पर आपको ईमेल कर देना है। गोपनीय परीक्षा परिणाम के लिए आप द्वारा जमा किए गए जाने वाले निर्धारित शुल्क की राशि का निर्देश आपको विश्वविद्यालय द्वारा आपके मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस पर आपको पृथक से सूचित किया जाएगा। मतलब जो आपको जो भी सूचना है वो आपको मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो विश्वविद्यालय के नियमानुसार गोपनीय परीक्षा परिणाम के लिए जो शुल्क है यहाँ पर जो क्लेरिफाई नहीं किया गया, लेकिन आप जो ईमेल या कॉन्टैक्ट नंबर जो देंगे वहाँ पर आपको जान के या फिर आपको मेल के जरिए आपके पास सूचना पहुंच जाएगी और चालान द्वारा जमा कर दिया जिसकी सूचना मेरे द्वारा ptet 2020 helpline at the rate V M U के ईमेल पर प्रेषित कर दी जाएगी। मुझे स्वीकार है विश्वविद्यालय द्वारा गोपनीय परीक्षा परिणाम सीधे ptet coordinator को ईमेल द्वारा प्रेषित की जावे। मतलब जो आपका रिजल्ट है वो सीधे जो ptet coordinator है उनको सेंड कर दिया जाएगा और उसके बाद फिर आपका जो है ptet counseling जो है आपकी सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी और आपको जो है एडमिशन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको ये तो जो इशू समझ में आ गया, उसके बाद भी अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है दोस्तों तो यहाँ पर आपको हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए गए हैं, तो उन हेल्पलाइन नंबर पर आप सीधा संपर्क कर सकते हैं, तो वहाँ से भी आपको जो है अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, हम ऐसी आशा करते हैं, क्योंकि जो अभी का जो है बहुत सेंसिटिव इशू है, स्टूडेंट्स अपना जो साल खराब हो रहा है उसके लिए बहुत ज़्यादा चिंतित है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे helpline for Vmou student qualifying ptet 2020, जो ptet वाले हैं उनको इस नंबर पर कॉल कर देना है। आप ये नंबर देख पा रहे हैं, दो नंबर, दो मोबाइल नंबर जारी किए गए हैं और उसके बाद एक ईमेल आईडी है ptet दो हज़ार बीस helpline at the rate V M U dot A C dot in. तो आप इन मोबाइल नंबर पर भी संपर्क कर सकते हो और इस पर आपको सिंपली अभी क्या करना है, आपको वो वाला जो फॉर्म मैंने आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवाया उस फॉर्म को भर देना है। सिंपली इसको भर के अपने अलॉटमेंट लेटर के साथ में आपको मेल कर देना है, वहाँ से आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। ऐसा इन्होंने जो नोटिस जारी हुआ उसमें कंप्लीटली मैंशन किया है। तो दोस्तों हम आशा करते हैं ये आपके लिए बहुत अच्छा हेल्पफुल रहेगा और आप इजीली अपना जो मेल कर पाएंगे और आप सबमिट। ये दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये केवल और केवल जो फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है, बाकी स्टूडेंट्स के लिए नहीं है। इस बात के लिए आपको भ्रमित होने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों मिलेंगे और किसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।